अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारे किचन में बनने वाली है सिंपल mutton curry. तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। बनाने के लिए एक किलो हमने mutton लिया। mutton को अच्छी तरह धो लिया है। प्रेशर कुकर में हम ऑयल डालेंगे। इस चम्मच से हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे। तेल जब हल्का सा गर्म हो जाए तो इसमें हम साबुत मसाले डालेंगे। मसाले जब हल्के से तड़क जाए तो इसमें हम डालेंगे mutton. Mutton को हम थोड़ी देर भून लेंगे। चार से पाँच मिनट mutton को भूनने के बाद में इसमें डालेंगे one and half table spoon अदरक और लहसुन का पेस्ट, तीन टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, एक टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून पिसा हुआ गरम मसाला, चार मीडियम साइज के टमाटर, इसे हमने रफली चॉप कर लिया है, ये डाल देंगे और ये सारी चीजों को थोड़ी देर भून लेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखकर आठ से दस मिनट हमने इसे भून लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो पहले हम डाल रहे हैं एक कप के करीब। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद में इसका हम ढक्कन लगा देंगे। तो यहाँ हमने तीन सौ ग्राम प्याज का पेस्ट भी डाला है। प्याज का पेस्ट डाल लें या फिर प्याज को बारीक काट के भी डाल सकते हैं। अब इसका लगाएंगे हम ढक्कन। मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखकर चार से पाँच सीटी लगा लेंगे, या आप तब तक गला लें जब तक कि आपका mutton अच्छे से गल नहीं जाता। Mutton अच्छी तरह गल गया है, ये देखिए। अब इसे हम डालेंगे एक दूसरे बर्तन में और इसे अच्छी तरह भून लेंगे। गैस को मीडियम टू हाई पर रखेंगे और इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये पानी अच्छी तरह सूख नहीं जाता। तो इसे थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। मसाला अच्छी तरह भुन गया है और mutton भी अच्छे से गल गया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो हम इसमें डेढ़ गिलास के करीब पानी डाल रहे हैं। आप अपने हिसाब से देख लें, जैसी गाढ़ी या पतली ग्रेवी आपको पसंद हो उस हिसाब से इसमें पानी डालें। अब इसे हम ढक देंगे और गैस को बिल्कुल मद्दा कर देंगे और मध्य फ्लेम पर रखकर दस से बारह मिनट इसे पकने देंगे। mutton की सालन जब अच्छी तरह पक जाए तब हम गैस को बंद करेंगे और इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। गैस को हमने बंद कर दिया है। अब हम इसे ढक देंगे और पाँच से सात मिनट इसी तरह ढका रहने देंगे। तो mutton curry बनकर तैयार है। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अगली नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होते हैं। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।